पिछली बार की तरह जैसे हाईएस्ट अराउंड एटी एटी फाइव लैक्स गया था, तो अगर आप मेहनत करते हैं तो फिर आप आराम से फिफ्टी लैक्स का भी पैकेज ले सकते हैं।
Hello guys, this is Lakshay Nagar from IIT Madras. ये अपनी सिक्स्थ वीडियो होने वाली है अबाउट डिपार्टमेंट वाली सीरीज की, और इस सीरीज की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल रही होगी, जिसमें हमने सभी डिपार्टमेंट के बारे में बात करी है और आगे भी और बात करेंगे और डिपार्टमेंट के बारे में। और इस वीडियो में हम civil department के बारे में देखने वाले हैं। ये बहुत ही डिटेल में वीडियो होने वाली है, जिससे इस वीडियो को देखने के बाद आपके हर डाउट क्लियर हो रहे होंगे civil department के बारे में। और जो इस वीडियो में आपको बताएंगे वो थर्ड ईयर में पढ़ रहे हैं अभी, तो वो अपना एक्सपीरियंस शेयर करेंगे। तो चलो उनसे मिलते हैं।
Hello, I am Sadguru Sharan. I am from third year undergraduate in civil engineering from IIT Madras.
Uh, hello, I am Ayush Gupta from uh, third year uh, civil engineering branch, IIT Madras.
Myself Bhavya Jain from civil engineering department, third year undergraduate.
इस डिपार्टमेंट में कोर्सेज किस टाइप के हैं, कौन-कौन से कोर्सेज हमको पढ़ने को मिलता है, क्या-क्या चीज़ें थोड़ी ज़्यादा रहती है, कम रहती है, इनको एक्सप्लेन करिए।
कोर्सेज जनरली अगर आप पढ़ाई करोगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा, तो नॉर्मल होते हैं, इतने भी टफ नहीं हैं और इतना भी इजी नहीं कह सकते हैं। और थोड़ा भी अगर आपको सिविल में इंटरेस्ट है तो आपको पढ़ने में अच्छा लगेगा, अगर इंटरेस्ट नहीं है तो फिर प्रॉब्लम हो सकती है थोड़ा सा।
According to me, courses like अच्छे हैं, इंटरेस्टिंग है। फर्स्ट ईयर में जनरली जैसे फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ वो हर हर कॉलेज में सेम होता है, इंजीनियरिंग में वो रहेंगे।
कोर्सेज बेसिकली दो प्रकार के होते हैं, एक होते हैं थोड़े थियरी बेस्ड कोर्सेज होते हैं और एक थोड़े प्रैक्टिकल कोर्सेज होते हैं। थियरी बेस्ड कोर्सेज में तुम्हें समझाया जाता है कि civil engineering में चीज़ें कैसे चलती है, कैसे तुम्हें वो सारी चीज़ें अप्लाई करनी होती है, और थोड़ा सा उसमें फिजिक्स होता है, मैथ्स होता है, कैलकुलेशंस होती है। प्रैक्टिकल कोर्सेज में जनरली क्या आता है, लैब्स आता है, और थोड़ा सा तुम्हें मतलब बेसिकली कोई साइट्स वगैरह पे कभी लेके जा सकते हैं, तुम्हारे लिए projects वगैरह होते हैं जिसमें तुम अपना जो Practical Knowledge गेन करते हो वो अप्लाई कर सकते हो। और अगर इंजीनियरिंग और साइंस में ये मेजर डिफरेंस है कि तुम्हें जो नॉलेज है ना वो प्रैक्टिकली अप्लाई करना पड़ता है, वो खाली पेन कागज़ पे तुम करोगे तो उससे कोई फ़ायदा नहीं होने वाला। तुम कुछ कुछ जगह तुम्हें ऐसा भी होगा कि ये चीज़ें लॉजिकल लग नहीं रही, बट तुम जब प्रैक्टिकलिटी एक्सपेरिमेंटल वैल्यूज़ निकालोगे ना तब तुम्हें पता चलेगा कि नहीं ये ज़्यादा चीज़ें अच्छी है, तो वो सारी चीज़ें तुम्हें प्रैक्टिकल सब्जेक्ट से समझ में आएगी। सो यही चीज़ें बोलना चाहूँगा।
फिर कुछ other courses like engineering design, so called, like that is one of the toughest course, not toughest but या it is painful. So वो है। और uh, कुछ बेसिक कोर्सेज फर्स्ट ईयर में होते हैं, जैसे एक construction and building materials and introduction to civil engineering. First course है इंट्रोडक्शन टू civil engineering में आपको डिफरेंट टाइप ऑफ मतलब branches of civil engineering, sort of like geotech engineering, geotechnical engineering, then transportation engineering and uh, construction engineering, like that, ऐसे different different divisions of civil engineering उसके बारे में इंट्रोड्यूस कराया जाएगा।
ओके, इस branch में फ्यूचर स्कोप क्या क्या है अपने हायर स्टडीज में और प्लेसमेंट में, नॉन कोर में और कोर में?
इसमें हायर स्टडीज़ में अपॉर्चुनिटीज़ बहुत सारी हैं, जैसे हम इसके आगे एम टेक या एम एस कर सकते हैं या पी एच डी कर सकते हैं। अगर आपको सिविल के बारे में कोर बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है, आप आगे इसके लिए पढ़ाई कर सकते हैं। Placements की अगर मैं बात करूँ तो मोस्टली बच्चे नॉन कोर प्रेफर करते हैं। इसका सबसे बड़ा फैक्टर है मनी। सो हम सिविल के कोर में इतना ज़्यादा पैसा नहीं है, तो इसीलिए बच्चे क्या नॉन कोर के लिए भागते हैं।
और या <clears throat> सो जैसे बताया मेरे दोस्त ने, एक नॉन कोर में बच्चे ज़्यादा जाते हैं, कोर में मतलब बहुत बच्चे नहीं जाते, पंद्रह से बीस परसेंट वी कैन एक्सपेक्ट इतना ही जाते हैं। और एक हायर स्टडीज़ का ऑप्शन है। फिर दू, दूसरा ऑप्शन जो सिविल के बच्चों में पॉपुलर है वो है government job, because government sector में बहुत सारे जॉब है जो सिविल और सिविल के लिए है, खुली हुई है, तो ये भी एक ऑप्शन है।
और जो लोग गवर्नमेंट स्टडीज़ या फिर जिन्हें आगे हायर स्टडीज़ नहीं करने होते वो टुवर्ड्स एंटरप्रेन्योरशिप जाते हैं। जैसे अभी कोई भी civil engineering में उन्हें प्रॉब्लम लगती है तो वो उसे as a problem solving statement बना के अपना प्रोडक्ट लॉन्च कर सकते हैं और उसके अकॉर्डिंगली पैसा बना सकते
ओके, अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि civil department के स्टूडेंट की जनरल लाइफ कैसे होती है, फ्री टाइम कितना मिल जाता है उनको अदर एक्टिविटीज के लिए?
पाँच से छः घंटे क्लासेस होती हैं। अगर लैब्स हुई तो लैब्स तीन तीन घंटे की होती हैं, तो जिस दिन लैब्स हुई वो दिन थोड़ा हेक्टिक हो जाता है, बाकी आपको इवनिंग या नाइट फ्री मिल जाता है।
हैं। जी, एवरेज पाँच से छः घंटे क्लासेस होते हैं। पाँच से छः घंटे क्लासेस के दौरान अगर आप पढ़ाई अच्छे से कर लेते हैं तो आपका मैक्सिमम दो घंटा आपको और देना हो घर पे आके, जो भी आपको असाइनमेंट्स वगैरह या फिर जो भी पढ़ाई करनी है। उसके अलावा आपका जो भी फ्री टाइम बचता है आप उसमें आपके पी ओ आर्स के रिलेटेड काम कर सकते हैं, या फिर आप कुछ भी नया इनो इनोवेटिव काम कर सकते हैं, या फिर आप चाहे तो कोई स्पोर्ट्स खेल सकते हैं, या फिर अपनी आईआईटी को ये रिप्रेजेंट कर सकते हैं by playing a sport for IIT, और या फिर कुछ भी कर सकते हैं जो आपका इच्छा हो।
ओके, अब बात कर लेते हैं थोड़ा नंबर्स में प्लेसमेंट को किस प्रकार से जाता है।
अगर मैं लास्ट ईयर की बात करूँ तो हाईएस्ट पैकेज हमारा civil department से 82 लैक्स गया था, जो कि नॉन कोर था, और मिनिमम था हमारा 6 लैक्स, और एवरेज फिर भी हमारा चला, एवरेज था हमारा 16 लाख, तो 16 टू 20 लैक्स हमारा एवरेज रहता है।
मेरे दोस्त ने बता दिया नंबर्स के टर्म में कैसा प्लेसमेंट रहता है, जिसमें से मेजॉरिटी मेजॉरिटी ऑफ स्टूडेंट्स चले जाते हैं नॉन कोर में, उसमें भी स्पेसिफिकली आईडी आईटी branch में लाइक coding वगैरह सेक्टर में चले जाते हैं। और नॉन कोर सॉरी कोर में जाते बच्चे कम जाते हैं वहाँ पे, क्योंकि वही स्कोप कम रहता है, कंपनीज उतनी ज़्यादा नहीं रहती हैं। So that is the scenario for placement.
Generally सत्तर परसेंट बच्चे Placements में बैठते हैं, तीस परसेंट बच्चे एक तो हायर स्टडीज़ के लिए जाते हैं या फिर एंटरप्रेन्योरशिप के लिए जाते हैं, या फिर अपने फैमिली बिजनेस या फिर कोई भी P H D M tech वगैरह। सत्तर परसेंट बच्चों में से अप्रॉक्सीमेट मुझे जितना आइडिया उतना सत्तर परसेंट बच्चों की प्लेसमेंट लगती है। और एवरेज पैकेज पंद्रह से सोलह लाख का होता है। और अगर आप नॉन कोर या फिर वो सारी ब्रांचेज में जाए तो आप थर्टी थर्टी फाइव लैक्स तक भी जा सकते हैं अच्छे उससे। पिछली बार की तरह जैसे highest around eighty eighty five lakhs गया था। तो अगर आप मेहनत करते हैं तो फिर आप आराम से फिफ्टी लैक्स का भी पैकेज ले सकते हैं। अगर आप कोर एंथुजियास्ट है तो आपको स्टार्टिंग में थोड़ा पेशेंस रखना होगा। आपको around seven eight ten lakhs तक का पैकेज मिल सकता है। और धीरे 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 जैसे आप वो Field में एक्सपीरियंस होते जाएँगे तो आपका package thirty thirty five forty तक भी जा सकता है next ten to fifteen years में।
ओके, अब नेक्स्ट क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, civil department की खासियत क्या क्या है, इसमें क्या क्या चीजें आपको इंटरेस्टिंग लगी?
जो civil department में मुझे सबसे अच्छा लगा वो है Practical Knowledge, क्योंकि मोस्टली कोर्स हमारे प्रैक्टिकल से रिलेटेड होते हैं, तो अगर हम Practical Knowledge वो प्रैक्टिकल्स करते हैं तो हमको ज़्यादा अच्छे से चीज़ें समझ में आती हैं।
civil engineering या फिर मैं कहूँ IIT Madras की जो वन ऑफ द अच्छी चीज़ मुझे ये लगी कि यहाँ के प्रोफेसर्स काफ़ी फ्लेक्सिबल है। अगर तुम्हें civil engineering के अलावा कुछ और चीज़ों में भी इंटरेस्ट है तो वो कभी इग्नोरेंट या एरोगेंट होके तुम्हें ये नहीं बताएँगे कि हम खाली कोर की चीज़ें बताएँगे, वो तुम्हें जनरल लाइफ लेसन्स भी देंगे। तुम्हें अगर कोई चीज़ नहीं सीखनी है तो भी यहाँ पे तुम civil engineering के अलावा इलेक्टिव्स लेके तुम दूसरे ब्रांचेस का भी सीख सकते हो। ऑल इन ऑल तुम्हें एक पर्सनैलिटी डेवलपमेंट तुम्हारा होता है यहाँ पे। प्लस तुम्हें चीज़ों को प्रैक्टिकली देखना सीखना मिलता है कि कोई भी चीज़ों को खाली पेन पेपर पे सॉल्व करने से कोई फ़ायदा नहीं, जो कि हम जेई में करते थे। अभी हमें चीज़ें प्रैक्टिकली कैसे करना है वो सब चीज़ें समझ में आती है आईआईटी या फिर civil engineering के द्वारा करने से।
और अब सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन कि civil department क्यों नहीं लेना चाहिए, किस बंदे को नहीं लेना चाहिए civil department, ये वाली बात करें।
civil branch में थोड़ा सा जो कमी ये है, आज आजकल की जनरेशन के हिसाब से लोग बहुत ज़्यादा सी एस आई टी की तरफ भाग रहे हैं, तो हमको अपॉर्चुनिटीज़ इंडिया में उतनी देखने को नहीं मिलती हैं।
सो या सेम थिंग लाइक इंडिया में अगर बात करें तो इंडिया एक like developing country, but still यहाँ पे civil engineering के टर्म्स में उतना ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ नहीं है जितना अगर Foreign के कंट्रीज़ में जाते हैं वहाँ पे, वहाँ ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ है in comparison to India.
Civil engineering के जो मुझे थोड़े कॉन्स लगे या फिर कॉन्स या फिर मेंटालिटी बोल सकते हैं कि एकदम क्विक पैसा नहीं है, आपको थोड़ा सा पेशेंस होना, पेशेंट रहना पड़ेगा थ्रू आउट द ईयर। जैसे जैसे आप एक्सपीरियंस्ड इंजीनियर बनोगे तब आपको पैसा आना चालू होगा। जो लाइफ में लोग मज़े करना स्टार्ट करते हैं तब आपको पैसा धीरे धीरे आना चालू होगा। और दूसरी बात यह है कि आपको मेहनत बहुत है। अगर आप फिजिकली फिट या ना हो या फिर आपको इतना ताम झाम पसंद ना हो तो आपको civil engineering आई गेस आप लोग के लिए नहीं बना है। अगर आपको एसी में बैठ के काम करना पसंद है और क्विक पैसा पसंद है तो मेरे हिसाब से सीएस और आईटी branch आपके लिए बेटर रहेगा। अगर आप सिविल में भी आ जाते हो तो भी आप ट्राई कर सकते हो कि आप नॉन कोर की तैयारी करें और उसमें प्लेसमेंट लें।